फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं yes bank की। yes bank के स्टॉक में लगातार गिरावट हो रही है और गिरावट का दौर स्टॉक को लेकर आ चुका है बारह रुपए से नीचे। स्टॉक की क्लोजिंग जो है वो 11.95 पर हुई है, यानी बारह रुपए को भी तोड़ दिया है। जो बारह रुपए जिस पर fpo की प्राइस से लोगों ने खरीदारी की थी, बड़े फंड हाउस ने, बड़ी बड़ी बैंकों ने उसमें निवेश किया था, उनकी प्राइस से भी नीचे चली गई है। तो क्या यहाँ पे अब डरने की जरूरत है या फिर इसको अपॉर्चुनिटी समझ के यहाँ पे खरीदारी करनी चाहिए? आखिरकार yes bank में ये हो क्या रहा है, क्यों इतनी लगातार गिरावट हो रही है, इसके पीछे वजह क्या है? वाकई में क्या yes bank इतनी ही ज़्यादा वीक है या फिर इसको वीक बनाया जा रहा है? क्या इसके पीछे कुछ खेल खेला जा रहा है या कुछ और कारण है? तो yes bank में जो गिरावट हो रही है इसके पीछे अब क्या संभावना बन रही है? क्या स्टॉक रियल में जिस तरह से एमके ग्लोबल की सेलिंग की प्राइस दी हुई है दस रुपए की, क्या वो सेल टारगेट पूरा होने वाला है या फिर यहाँ से स्टॉक में बाउंस बैक की संभावना बन रही है? क्या फ्रेंड्स स्टॉक बाउंस बैक दे सकता है? तो सारी की सारी संभावना को तलाशेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या yes bank में बने रहना चाहिए या फिर यहाँ पर फ्रेश बाइंग करनी चाहिए। अगर ऊपर के लेवल में अगर हमने फंसे हुआ उसमें तो क्या निचले लेवल से खरीदारी करके एवरेज को नीचे लाने की कोशिश करें? क्या आने वाले समय में स्टॉक अच्छा खासा हमें रिटर्न दे सकता है? तो सारी संभावना तलाशेंगे। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल Online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स सबसे पहले एक बार कारोबार को डिस्कस कर लेते हैं। आज yes bank का स्टॉक 12 पर ओपन हुआ, हाई बनाई 12.15 की, लो बनाए 11.90 पर और एंड में 11.95 पर कल की ही क्लोजिंग पर क्लोजिंग दी है। न तेजी है न गिरावट है, लेकिन स्टॉक काफ़ी नीचे आ चुका है। अगर इसके वॉल्यूम को एनालिसिस करें तो पिछले एक महीने पहले इसका 12 करोड़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले 10 करोड़ का वॉल्यूम था और कल इसका 16 करोड़ का वॉल्यूम था, आज 11 करोड़ का वॉल्यूम है। तो काफ़ी कम वॉल्यूम में कामकाज हो रहा है। अगर इस पैनिक माहौल के बीच में अगर हम एनएसई के वॉल्यूम को अगर एक बार डिस्कस करें तो बहुत ही ज़्यादा चौंकाने वाली बात सामने निकल के आ रही है। अगर वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम कम है, लेकिन वहां पे डिलीवरी बहुत ही भारी मात्रा में की उठाई जा रही है। अगर वॉल्यूम की बात करें तो six crore twenty six lakh nineteen thousand का वॉल्यूम हुआ है, लेकिन सामने four crore thirteen lakh sixty one thousand की डिलीवरी उठाई गई है और डिलीवरी का परसेंटेज बहुत ही ज़्यादा चौंकाने वाला है। Sixty six point zero five percent की डिलीवरी उठाई गई है, जो बहुत ही भारी मात्रा कही जा सकती है। तो इस इतनी भारी मात्रा में डिलीवरी उठाई जा रही है, इसका मतलब यह है कि एक तरफ तो पैनिक माहौल बनाया जा रहा है, लेकिन उसी माहौल का फायदा उठा के कोई ग्रुप बहुत भारी मात्रा में खरीदारी कर रहा है। और ये डिलीवरी बेस्ड जो काम हो रहा है उससे एक बात समझ में आ रही है कि एक तरह से ये मामला फंसाने के लिए बनाया जा रहा है। रिटेल इन्वेस्टर के हाथ से माल छीनने की प्लानिंग चल रही है और इसी के तहत पूरा माहौल निगेटिव बना दिया गया है, जिससे रिटेल इन्वेस्टर फंस जाए और अपने हाथ में जो भी माल है वो दे दे और वो लोग इसका फ़ायदा उठाए। और इसी का नतीजा है कि बहुत ही भारी मात्रा में डिलीवरी बेस्ड काम हो रहा है, जिसे आपको देखना चाहिए और इस बात को आपको समझना चाहिए कि यह पूरा प्री प्लान के साथ में काम हो रहा है, सिर्फ आपके हाथ से माल छीनने की प्लानिंग चल रही है, जिसको आपको समझना चाहिए जो वॉल्यूम सामने इंडिकेट कर रहा है। फ्रेंड्स स्टॉक काफ़ी ज़्यादा वीक तो लग रहा है और जिस तरह से पैनिक माहौल बन चुका है, तो यहाँ पे इस पैनिक के माहौल में, घबराहट के माहौल में लोग अपना लॉस ज़्यादा से ज़्यादा बुक करके भी इसमें निकलने की कोशिश कर रहे हैं और इस वजह से ये स्टॉक की गिरावट हो रही है। परंतु इसके पीछे जो वजह बनी है वो है वोडाफोन आइडिया। वोडाफोन आइडिया के अंदर बहुत बड़ी होल्डिंग है yes bank की। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बाद सेकंड पार्टी है वोडाफोन आइडिया, जिसका ज़्यादा लोन बना हुआ है वोडाफोन आइडिया के अंदर, यानी इलेवन थाउजेंड करोड़ रुपीज एसबीआई का है और सेकंड नंबर पे है फोर थाउजेंड करोड़ के साथ में yes bank. तो बहुत बड़ा उसका निवेश है जो डूबने की कगार पे है वोडाफोन आइडिया की वजह से। उसने एक बड़ा पैनिक माहौल क्रिएट किया, वरना स्टॉक थर्टीन के ऊपर अच्छा खासा ट्रेड कर रहा था। लेकिन जब से वोडाफोन आइडिया का मैटर हुआ है, स्टॉक काफ़ी नीचे आ चुका है और अभी भी समझ में नहीं आ रहा कि वोडाफोन आइडिया किस तरह से सर्वाइव कर पाएगा। उस मामले को जब तक क्लेरिफिकेशन आ जाए, सरकार की तरफ से कोशिशें की जा रही है, लेकिन जब तक उसका कोई भी नतीजा नहीं निकलेगा, जो धुलाई है वो yes bank के शेयर की भी साथ में हो रही है। साथ में yes bank अपनी तरफ से एआरसी बनाने की जो कोशिश करी है उसको आरबीआई ने रिजेक्ट कर दिया है, उसका भी निगेटिव इफेक्ट हुआ है। लेकिन yes bank अपने एनपीए को रिकवर करने की पूरी तरह से कमर कस चुका है। आने वाले समय में वो अपने एनपीए को ज़्यादा से ज़्यादा रिकवर करने की कोशिश करेगा। तो फिलहाल जो 2021 जो जून की जो बात करें तो 38,821 करोड़ रुपीस का टोटल एनपीए है yes bank का और 39,034 करोड़ रुपीस था पिछले क्वार्टर में। तो उन्होंने काफ़ी रिकवर किया है अपना एनपीए, लेकिन अभी भी बहुत बड़ा उनका एनपीए बाकी है। और इस वजह से yes bank चाहती है कि एक एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी बनाई जाए और जिसके माध्यम से उस एनपीए से छुटकारा पाया जाए। तो कोशिश वो लगातार कर रही है। तो जिस तरह से आरबीआई ने उनको परमिशन नहीं दी है एआरसी गठन के लिए, तो अब उन्होंने दूसरा प्लान भी सोच खोचा है, अपना प्लान भी बनाया है जिसके तहत वो अपनी एक एआरसी बनाएगी। लेकिन इस एआरसी में वो एक माइनॉरिटी स्टेक होल्डर होंगे, लेकिन मेजोरिटी स्टॉक होल्डर दूसरे रहेंगे और उनके माध्यम से कंट्रोल किया जाएगा, लेकिन yes bank भी उसमें पार्टनर होगी। तो वो ऑलरेडी उन्होंने एडवर्टाइज दी हुई है, जिसमें कोई भी बड़ा जो फंड हाउस है वो इसके लिए अपनी एप्लीकेशन लगा सकता है, लेकिन उसके लिए जो कंडीशन है कि वो कैपेबल हो, अच्छा खासा उनके पास निवेश करने के लिए फंड हो, तो उस क्राइटेरिया, उस कैटेगरी में अगर वो आते हैं तो वो एप्लीकेशन कर सकते हैं। और फिलहाल जैसी बात चल रही है तो उसमें वर्दे पार्टनर्स है, लोन स्टार और जैसी फ्लावर्स जैसे जो बड़े फंड हाउस है उनसे भी बातें चल रही है। अगर वो सब मिलके एआरसी बनाते हैं तो उसमें एक माइनॉरिटी होल्डर के तौर पे yes bank रहेगी और वो जल्द से जल्द अपने जो बैड एनपीए है उससे वो छुटकारा चाहती है yes bank. और yes bank ने अपनी तरफ से क्लियर भी कर दिया है कि जो सरकार की तरफ से जो एनएसीएल बनाई जा रही है, यानी नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी, उसका वो पार्ट नहीं बनने जा रहे, ये उन्होंने कह दिया है। लेकिन फिर भी वो अपने एनपीए से रिकवर करने के लिए अलग से एआरसी के गठन की पूरी कोशिश कर रही है और इसकी तरफ से उन्होंने अपने कदम भी आगे बढ़ा दिए।
तो इस वजह से हो सकता है कि जल्द से जल्द इस एनपीए को वो नीलाम कर दे और इस एनपीए से छुटकारा पा ले। फिलहाल ये है सिचुएशन कि इस लेवल पे आपको, इसमें आपको पैनिक होने की जरूरत नहीं है, बल्कि इस समय आपको निवेश का मौका बन रहा है। जैसे ही स्टॉक जितना नीचे जा रहा है आपको खरीदारी करनी चाहिए। yes bank की सेहत काफ़ी अच्छी है, सिर्फ एक निगेटिव माहौल बनाया जा रहा है और उस निगेटिव माहौल के तहत yes bank के स्टॉक को गिराया जा रहा है। साथ में कुछ ऐसे कारण बन रहे हैं जैसे कि वोडाफोन आइडिया का मैटर बन गया। वोडाफोन आइडिया की वजह से ही yes bank के स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा गिरावट हुई है और इसलिए आपको इस समय आपको सावधानी के साथ रहना चाहिए इस बैंक के स्टॉक के साथ में। yes bank आने वाले समय डेफिनेटली अच्छी परफॉर्म करेगा और आपको बहुत अच्छा रिटर्न दे सकता है। और ये आप बात ध्यान में रखिए कि बारह रुपये के भाव में इसकी fpo प्राइस से उस समय लोगों को शेयर अलॉट किए गए हैं और उस समय yes bank की सेहत बिल्कुल समझ में किसी को नहीं आ रही थी, उसके बावजूद भी उन्होंने बारह रुपये की प्राइस से इसमें खरीदारी की हुई है। तो आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। अभी फ़िलहाल ये स्टॉक थोड़ा सा वीक लग रहा है क्योंकि ये अपने मजबूत सारे सपोर्ट तोड़ चुका है और इस वजह से स्टॉक काफ़ी ज़्यादा पैनिक लग रहा है। और अभी अगर इसके वीकली परफॉर्मेंस की अगर बात करें तो बेरिश लग रहा है वातावरण, स्टॉक में और भी गिरावट हो सकती है। तो एक बार इसके पिवट लेवल को चेक कर लेते हैं कि स्टॉक में गिरावट में कहाँ तक जाएगा, फिर से अगर ऊपर की तरफ जाएगा तो टारगेट क्या रह सकते हैं। तो यहाँ से और स्टॉक गिरेगा तो 12.23 का जो फर्स्ट सपोर्ट है उसको तोड़ दिया ऑलरेडी। सेकंड सपोर्ट 11.97 का वो भी आज ब्रेक हो चुका है। तो अब तीसरा सपोर्ट इसका 11.63 का है। तो कल ये 11.63 तक भी जा सकता है गिरावट में साढ़े ग्यारह के आसपास। लेकिन अगर ये अप मूवमेंट करेगा तो पहला टारगेट इसका 12.83 का है। स्टॉक अगर उससे भी आगे जाएगा तो फिर 13.17 तक जा सकता है और थर्ड टारगेट इसका 13.43 का है। तो फिलहाल अगर इसमें माहौल तेज़ी का बनने लगता है, कुछ पॉजिटिव न्यूज आती है तो साढ़े तेरह के आसपास जाने की संभावना है। लेकिन फिलहाल ये स्टॉक इतने बड़े शानदार रिजल्ट के बाद में भी नीचे आया तो इसका मतलब निगेटिव माहौल तो बन चुका है। लोग इसमें बहुत ज़्यादा घबराए हुए हैं और इसी वजह से स्टॉक की प्राइस नहीं बढ़ पा रही है। परंतु बहुत जल्द इसके दिन चेंज होंगे। आने वाले समय जब इसकी तेज़ी बनने लगेगी तो ये लगातार दौड़ेगा और तब सारे निगेटिव वातावरण पॉजिटिव बन जाएंगे। तब तक आपको थोड़ा सा इंतजार करना होगा और इसके लिए आपको धैर्य के साथ बैठना है। इस समय आप लॉस बुक करोगे तो आने वाले समय जब इसकी प्राइस बढ़ेगी तो आपको बहुत ज़्यादा पछतावा होगा। तो ये सोच के ही आपको इसके बारे में स्ट्रेटेजी अपनी सेट करनी चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.